Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो UP B.ED college detail से रिलेटेड है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे चेक करें कि कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स बची हुई हैं, कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, आर्ट्स स्ट्रीम में कितनी है, साइंस स्ट्रीम में कितनी है। मैं आपको पूरा process इसमें लाइव शो करूंगी। ओके, मैंने इस पर पहले भी वीडियो बनाई है, लेकिन उसमें स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ रहा है किस तरह से करना है, तो मैं आपको इसमें समझा देती हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप गूगल क्रोम में जाएंगे, वहाँ पर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी लिखेंगे। ओके, जो सबसे पहला लिंक आएगा आप वहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब देखिए, यहाँ पर जहाँ इंपॉर्टेंट लिंक्स लिखा है, यहाँ पर तीन लाइन दिख रही हैं आपको। इन तीन लाइंस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके पास J E B Ed admission 2020 का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ जाने के बाद देखिए आपको सेकंड नंबर पे यहाँ पर कॉलेज डिटेल्स लिखा हुआ है, आप यहाँ क्लिक करेंगे। तो आप जब इसको इधर स्क्रॉल करेंगे तो देखिए आपके पास यहाँ पर व्यू लिखा हुआ आएगा, यहाँ क्लिक करेंगे आप। थोड़ा सा टाइम लेगा ये लोड होने में, वेट करिए आप। देखिए यहाँ पर आ गया अवेलेबल सीट चार्ट। अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आप बहुत ही ध्यान से समझिए। आप क्या करेंगे, यहाँ पर पहले यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करेंगे। मान लीजिए कि आपको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, आप यहाँ पर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लिया आपने। यहाँ पर आपको स्ट्रीम कोड दिया है, आपका स्ट्रीम कौन सा है। अगर आपका आर्ट्स कॉमर्स है तो आप एसी चूज़ करेंगे, अगर आपका साइंस और एग्रीकल्चर है तो आप ऐसे यूज़ करेंगे। ओके, तो देखिए मैं आर्ट्स का करके समझा देती हूँ आपको। यहाँ पर आ गया। अब देखिए यहाँ पर कॉलेजेस आ गए, कौन कौन से कॉलेज इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में आर्ट्स स्ट्रीम्स की कितनी सीट्स बची हैं, कौन कौन से कॉलेज में। देखिए ये आर्ट्स स्ट्रीम की है, साइंस स्ट्रीम की अगर करनी है तो आपको ऐसे करना होगा। तो देखिए यहाँ पर सब लिखा हुआ है पूरी डिटेल्स। यहाँ पर सिर्फ one two three four five five colleges बचे हुए हैं जहाँ पर सीट बची हैं। देखिए यहाँ पर माइनॉरिटी लिखा है, माइनॉरिटी की यहाँ पर कोई सीट्स नहीं है, यहाँ पर सब में नो लिखा हुआ है। मैं आपको समझा देती हूँ। देखिए यहाँ पर सब में नो लिखा हुआ है और आपको यहाँ पर कॉलेज की कैटेगरी लिखी हुई है, ये कैसा कॉलेज है, सारे कॉलेज को एजुकेशन है, यानी कि जिसमें बॉय एंड गर्ल दोनों पढ़ते हैं। ये स्ट्रीम तो हमने यही इसमें पुट की थी तो यही आएगी। अब देखिए यहाँ पर आपको सीट शो करेंगी। जब हम और आगे जाएंगे यहाँ पर देखिए इसमें सारी कैटेगरी की सीट्स आपको शो करेंगी। देखिए यहाँ पे सब में ज़ीरो ज़ीरो हो चुका है।
देखिए लास्ट तक सब में यहाँ पर कुछ ई डब्ल्यू एस की सीट्स बची हुई हैं कॉलेज में, सिर्फ ई डब्ल्यू एस की बची हैं, ओ एस की बची हैं, और देखिए बाकी में सब ज़ीरो ज़ीरो है। और जब आप स्टार्टिंग में आएंगे तो यहाँ पर जी एन ओ पी की सीट्स बची हुई है। तो देखिए इतनी सीट्स बची हैं, तो जिनको एडमिशन लेना है इन कॉलेजेस में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के, तो वो इनमें चॉइस फिलिंग अभी भी कर सकते हैं। वैसे तो जब आप चॉइस फिलिंग करेंगे तो आपके पास वही कॉलेजेस आएंगे जो कि अब अवेलेबल हों, लेकिन अगर आपको यहाँ पर चेक कर लेंगे तो अगर आप चाहते हैं कि आप काउंसलिंग ना करके डायरेक्ट एडमिशन लें तो आप यहाँ पर पहले इसको अच्छे से चेक कर लीजिए, उसके बाद आप काउंसलिंग कीजिए, क्योंकि वहाँ पर तो आपको registration करने के बाद कॉलेज शो होंगे। तो आप सभी को बात समझ में आ गई होगी। और जिनको भी किसी पर्टिकुलर कॉलेज में लेना है एडमिशन, वो उसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो देखिए आप वहाँ पर कॉल करके बात कीजिए कि क्या वहाँ पर डायरेक्ट एडमिशन के लिए सीट्स अवेलेबल होंगी, क्योंकि कुछ कॉलेजेस डायरेक्ट एडमिशन के लिए सीट्स अलग से रखते हैं, तो आप वहाँ पर कॉल करेंगे तो वो आपको डायरेक्ट एडमिशन के लिए बोल देंगे, तो आप वहाँ डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। इस तरह से आपको अपना सीट चार्ट चेक करना है और अपनी काउंसलिंग करनी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.